Hare Krishna. तो आज जिस विषय पर चर्चा करने वाले हैं वो ये हैं कि शास्त्र ग्रंथ, भक्ति शास्त्र ग्रंथ पढ़ने की इच्छा नहीं होती, क्या करें? कोई भी ग्रंथ पढ़ने की इच्छा किसी को होती नहीं है, उसको प्रेरित किया जाता है वो ग्रंथ पढ़े। स्कूल में आप जाते हैं, आप अगर स्कूल में नहीं जाएं तो कभी भी आप उस पाठ्य पुस्तकों को पढ़ेंगे उठा के हाथ में? कभी भी नहीं। देखिए, स्कूल के बाहर भी, जैसे कॉलेज के जो बुक्स हैं वो बाहर अवेलेबल हैं, लेकिन कोई उसको पढ़ के MBA या मास्टर डिग्री हासिल नहीं कर रहा है। कोई नहीं पढ़ सकता स्वेच्छा से। उसके लिए अनुप्रेरणा चाहिए, एक प्रेरणा चाहिए, वैसा संग चाहिए जहाँ पे जाके हम लोग अनुप्राणित हो और हम लोग पढ़ें। तो कुछ कुछ टिप्स हैं, अगर हम लोग को शास्त्र पढ़ने की इच्छा नहीं होती है तो ये टिप्स अगर आप पालन करें तो शायद आप शास्त्र पढ़ने में इच्छा कर सकते हैं, रुचि रख सकते हैं। तो पहला टिप्स ये है कि शास्त्र जो पढ़ने में रुचि प्राप्त कर लिया है उसका संग करना। आप अगर संग में शास्त्र पढ़ते हैं एक साथ मिलके और शास्त्र पढ़ते पढ़ते कुछ विषय चर्चा करते हैं, थोड़ा सा ही पढ़ें, एकदम एक दिन में एक बुक पढ़ लेंगे ऐसा कुछ नहीं करना है। थोड़ा पढ़ें, संग में पढ़ें, डिस्कस करें, तो आपको अच्छा लगने लगेगा, अरे कितना अच्छा आज नॉलेज मिला। तो ये जो एक्सपीरियंस हुआ आपको, ये एक्सपीरियंस आपको फिर लेने की इच्छा होगी, तब आप फिर अपने आप से ही उस शास्त्र पढ़ने के लिए संग में चले जाएंगे। ये पहला। दूसरा कि शास्त्र में क्या है विषय, ये जानना, तब जाके रुचि पैदा होता है। जैसे हम लोग कभी-कभी iskcon में सब भक्तों को बुलाते हैं, बहुत लोग पूछते हैं अच्छा आज प्रसाद में क्या है, पहले मेनू पूछ लेते हैं। जैसे मेनू से पता चलता है कि आज इतना कुछ है, तो फिर रुचि होता है, ठीक है आज संग में आएंगे, आज हम लेक्चर सुनेंगे, हम लोग प्रसाद पाएंगे। ठीक ऐसे ही अगर उस ग्रंथ में क्या सूची है, उसमें क्या रुचिपूर्ण है, अगर आपको उसमें से कुछ विषय रुचिपूर्ण लगता है तो आप वो सुन के पढ़ने की इच्छा करेंगे, ऐसी इच्छा प्रकट हो सकता है। तीसरा पॉइंट ये है कि जब हम लोग शास्त्र के विषय में कुछ भी नहीं जानते, तब सुन के कहीं पे कथा हो रही है, कहीं पे कुछ व्याख्यान हो रहा है, लेक्चर हो रहा है, बहुत सुंदर, आप सुन रहे हैं, आपको पॉइंट अच्छा लगा, अरे ये कहाँ पे दिया हुआ है, प्रश्न उठ सकता है। तब बोलेंगे ये उधर उस शास्त्र में दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके डिटेल में पढ़ सकते हैं। तो ऐसी रुचि उत्पन्न हो सकता है। जो शास्त्र पढ़ते नहीं हैं वो शास्त्र सुन सकते हैं। बहुत लोग ऐसे भी हैं उनको पढ़ना भी आता नहीं है, तो वो लोग शास्त्र की महिमा कैसे समझेंगे, क्या लिखा हुआ है कैसे जानेंगे? सुन के, श्रवण करके। कोई पढ़े, कोई सुना दे, तो सुन के भी शास्त्र पढ़ा जा सकता है। ये भी एक विधि है। जब आप शास्त्र पढ़ने उठा रहे हैं बुक को, ग्रंथ को, कि हम लोग को पढ़ना है, तब उसको ऐसी जगह रख के पढ़े, बिस्तर में कभी रख के ना पढ़े। ऐसी जगह रख के पढ़े जहाँ पे आपको आलस्य ना आ रहा हो, जिस जगह बैठने से आप सो ना जाएं, आपका जो उत्साह है वो कम ना जाए, शोर शराबा ना हो। एक स्थान होता है, सब चीज़ का एक स्थान होता है। स्थान काल पात्र भेद में समस्त अवस्था का परिवर्तन होता है और समस्त अवस्था का भेद भी होता है। ठीक ऐसे जैसे हम लोगों को खाना बनाना है तो किचन में जाना है, टॉयलेट करना तो बाथरूम में जाना है, सोना है तो बेडरूम में जाना है। ठीक ऐसे पढ़ना है तो कहाँ जाना है? अपने स्टडी टेबल पे जाना है। वहाँ पे जाइए, एक सुंदर टाइम टेबल बनाइए जिस टाइम टेबल में आपको फिट बैठता हो, आपके पास समय हो और शोर शराबा ना होता हो। आप वहाँ पे अपना ध्यान केंद्रित होकर पढ़ सकते हैं। समझ समझ के पढ़ें, ध्यानपूर्वक पढ़ें। कुछ कुछ परेशानी हो तो अपने निकटस्थ जो भक्त हैं उनसे इस प्रश्न पूछें, उसके बारे में कुछ सॉल्यूशन सुनें। और ऐसे करके आप अगर पढ़ना शुरू करेंगे तो ये आपका पढ़ा ही रिसर्च वर्क हो जाएगा। आप सुन के जितना सीख सकते हैं, भले ही पढ़ के उससे कम सीख सकते हैं, लेकिन सुन के और पढ़ के अगर आप सीखते हैं कुछ, तो वो सीखना बहुत बड़ा एक गंभीर इम्पैक्ट रखेगा आपके हृदय में। जब आप प्रचार करने जाएंगे तुरंत ही आपके मुंह से वो सब चीज़ आ जाएगा, तुरंत ही आपके ब्रेन में, आपके मानस पट में वो आ जाएगा, आपके ब्रेन प्रोसेस में चलेगा और आप सुंदर उसका व्याख्या कर सकते हैं। जो आप सुनते हैं, जो आप पढ़ते हैं, अगर किसी को व्याख्या करते हैं तो आपका पढ़ाई जो है वो एकदम कंप्लीट हो जाता है। इसलिए सुने, ग्रंथ पढ़े और फिर उसको किसी को शेयर करें, कुछ बोले, तो इससे क्या होता है, पढ़ने की और इच्छा जगेगी कि आगे ये सब विषय भी, इसको भी मैं सीखूं, जानूं, सुनूं और फिर किसी को शेयर करूं। तो ये आपको प्रेरणा देगा प्रचार करने का। इसीलिए ये कुछ उपाय अगर आप लोग अवलंबन करते हैं तो अवश्य ही आपको ग्रंथ पढ़ने की इच्छा होगी और आप सही रूप से ग्रंथ से जो जेम्स हैं, जो रत्न हैं, वो सब आप लोग संकलन कर पाएंगे, हृदय में धारण कर पाएंगे। आपके जीवन में, भक्ति जीवन में चार चांद लग जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए हरे कृष्णा टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा DTH operator से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें 7666839839।